प्रस कॉंफिएंच शामिल हैं तो डैसली बहुत बहुत तन्वाद दोस्तों मानसावदी सरकार लगातार पंजाब नू आर्थिक तौरते मजबूत होगे वोदेली लगातार सार्थक प्रयास पंजाब सरकारवलों कीते जा रहे हैं उसे कडिच पिछले दिन जड़ा विदा पांसवादा सेशन खतम होया है उस सेशन च कई एहम फणेशल बिल जड़ेया पंजाब सरकार ने पास कीते हैं वो ते सब तो एहम जड़ा पंजाब गोड और सर्विस टेक्स अमेंडमेंट बिल दोजार तेही हो दा मैं जिकरत वाडिशामनें करूंगा जीस्टी चेड़ ना सिर्फ पंजाब दा कलेक्शन जड़ा है जीस्टी दा बदूगा नाल नाल लोका नो एक जीरो थ्री कोड दे राही एक एहम सहूलियत पंजाब दे लोका नो गिती है कि जेड़े भी लोग पंजाब तो बार जाके भी परचेस कर दे है अगर ओ जीरो थ्री कोड दा टेक्स है पंजाब दे खातिच पोगा ये रेवोलुशनरी एक सुधार है आर्थिक सुधार लगातार असी कर रहे हैं कि आर्थिक तोरते पंजाब नू जड़ा मजबूत बनाईये ताकि नमे रोजगार देए नमिया नौकरिया नौजवाना नू देए पंजाब दा आर्थ मर्ची जाकि ओगर परचेज कर देया तो पंजाब दे खातिच कर सकतेया और जीरो थ्री कोड दे रही और उदेना डेफिनेटली पंजाब दे रेवन्यू कलेक्शन चे इनक्रीज होगा वद्दा होगा दूसरा मान साथ दी सरकार ने कहम जड़ा फैसला लेया है ओटी एस जड़ा वैट दे रही वन टाइम सेटलमेंट स्कीम है हाला कि वन टाइम सेटलमेंट स्कीम पहला भी सरकारा कोश्चा कर दिया रही है लेकिन कामजाब नहीं हो सकी है और उदे कई कारण रहा है मान साथ दी सरकार ने पंजाब दे जड़े कैबनेट मिनिस्टर साहबाना न इरते बहुत बारी की ना माइन्यूट ली और जिरे स्टेक होल्ड रहे हैं ना चर्चा करके एक बहतर OTS स्कीम लागू कीती है OTS स्कीम चे दो तन चीज़ां इपॉर्टेंट है जिरिया मैं तो अड़े रही पंजाब दे लोका नो दसना बहुत जुरूरी है गले अभी पंजाब दे लोका नो करकर तक एक गल जानी चाहिए दिया है पंजाब दे मान्योग मुक्वंत्री सरदार पगवन सिंग मान जी दी अगवाईच पंजाब सरकार लगातार आर्थिक सुदार कर रही और लोका नो बेहतर ट्रांस्पेरेंट सुदा दे रही है वन टाइम सेटलमेंट स्कीम चे एक लख तक दे जिन्ने वी या अगस्त दोहजार तेही तक जिन्ने वी पैंडिंग है एक लख तक दे बिल्लाते ते पूरी तरा जड़ा 100% वेवर ओफ टेक्स है 100% वेवर ओफ इंटरस्ट है एंड़ परसेंट वेवर ओफ पैनल्टी है पंजाबी वाल कारोबारी वाल ओदेते वेवर जेडा टेक्स दा वेवर 50% एक लख तो एक क्रोड तक 50% टेक्स दा वेवर है 100% वेवर ओफ इंटरस्ट है यानि कि एक क्रोड तक कोई इंटरस्ट नहीं उन्होंने देना पहुआ मार्च दो हजारत या इताक जेड़ी जो पेंडिंग अमाउंट एक किसे वी कारोबारी वाल जेड़े वी साड़े बिजनिसनाल जुड़े लोक है और 100% पैनल्टी वेव है एक दे ते लिए वेवर ओफ पैनल्टी वी 100% है एक करोड तक और उस तो ऊपर जेडा कोई पेंडिंग अमाउंट है तो देते डेफिनेटली और देच केस बहुत कट जंदे है तकरीबन टोटल केस पंजाब दी सरकार दे सामने हजता काट यार आट सो पांज आये है जी देचे नाइंटी फाइपरसेंट अबव नाइंटी फाइपरसेंट केस जेड़ एक क्रोड तक कवर हो जाने है तो एदे नाल एक ते जिड़ा इंस्पेक्टरी राजमान साथी सरकार ने खतम कीता है लोकानू इनकरज कीता है कि यो टेक्स पे कर्म तीसरा उननू सहूलत दिती है कि वन टाइम सैटलमेंट नाल कि जिनना भी मतलब पिछला बकाया आया जिदे तो एक लोकाते डर भी रिंदा सी प्रैशर भी रिंदा सी और सरकार दी जड़ी अमाउंट है वी पैंडिंग है एक तो उस तो बार निकल नगे उस प्रैशर तो दवाब तो और यह अदाइगी करके और मेंस्ट्रीम चीज़ ना सिर्फ पंजाब सरकार नू रेवल्यू क्लेक्श दी ली नदी चायो उना दे एजूकेशन सिस्टम ली यह चायो इंफर सक्चा रोड़ दा चाय से सिख लख दा वाँ उन्हों मोरिया जा रहा है तो एक सरकार दा लोकांते और लोकांता सरकार ते प्रृसेवाल एक कदम जड़ा आमान साथ दी सरकार ने एहम कदम आर्थिक सुदारां दे ना आते चुक्या है जीदे ना सानू ना सिर्फ रेवन्यू कलेक्शन दी बेहतर होन दी उमीद है नार नार लोकां दा टेक्स जड़ा है परनवाले पासे वियो ना दी जड़ी जड़ी कवायद है ओ वदूगी इंकर्जमेंट मिलूगा और जी एस्टी दा जड़ी अमेंडवेंट दोजार टेई की ती अमान साब दी सरकार में ओदे नार भी पंजाब तो बार जिन्नी भी खरीदधारी होगी जीरो थ्री पंजाब दे लोका नू दसना चुनने यसी तो अड़े रहीं कोड जीरो थ्री अगर किसे भी बेलच इन्क्ल की तो अड़ी अपनी चुनी होई सरकार सरदार पकवनसि मान जी अगवाई चामाद भी पार्टी सरकार हर वर्ग नू हर तरीके ना हर पास्यों हर खितें नू लगाता रगे लेके जा रही है और सब तो वद जड़े पंजाब ते खाली हिख जाना जी इकनोमिक कंडिशन बहुत पूर है उसार यहां चीजाओ तोम तानू खतम करके मजबूत आर्थिकता पंजाब दी बन रही है और तो अनू पता है पिछले दिना चिमान जोग मुखमन तरीजी ने गल्ब इन्वेस्टमेंट बारेवी डेटेल तो अडेना चर्चा भी होई है तो अनू दस्या है तो आर्थिक सुदारां कि नवा जड़ाज पहल मांसादी सरकार ने कीती है आमादी पार्टी जो थे पंजाब सरकार दा भी तनवाद कर दी हो थे पंजाब दे लोकानू इस गाली पर सद होने है कि इमांदार जवाब दे मांसाद मांसरकार जड़िया लगातार पंजाब दे विकास ली पंजाब दे पविकनू बेहतर नूली लगी है तो तो अड़ा कोई इस ते स्वाल होगे ते उसी कर सकते तनवाद सब्सक्राइब कर दो कि इसी के ऊपर बीजय पीने की एक लिजाना से स्कीम शुरू की है जो अधरे के जारे जबीर से स्कीम शुरू करने चाहिए ना मंदिर के मुझे को ही जो है अबादी अक्शन के ताइम पर पर मुतबर आ रहे ज़ता है नहीं चलो मैं उदे ते कोई क करना चाहूंगा लेकिन पंजाब सरकार दी जड़ी मंचाया वो सारे तर्मा पाई चारेया नू उन्हा दी आस्ता दे सावना सरकार दी जुम्यवारी दे सावना दर्शन कुनोन दिया जिए ना सिर्फ ट्रैवलिंग लॉजिंग बल्कि बेहतर मेडिकल सोदामान साथ दी स करें कि बारा परसेंट दी ये बाकी है ओपीस सारे तकला देखो ओपीस ते मांजोग फ़नेंस मिनिस्टर जी ने भी अपनी स्टेटमेंट रखी सी पजाब दे पवित्तर सदंच उदे ते पंजाब सरकार औरेडी जड़ा अगे वदी है कमेटी गठित कीती है कमेटी जड कीमनों बहाल करना और डेफिनेटली असी करांगे यह कोई दोरा ही नहीं है दुझी गाल दुझा सवाल की सी तो अटा हाँ डेफिनेटली एक पास से यूजी सी पेस केल दो जार सदारां तो मंग कर रहें से ओ वी बदाया बारह हजार लोका नों पक्का भी कीता है नाल ना माम अठती या आर्थोवद लोका नों प्योरली मेरिट ते नौकरियां दितिया है तो आ जिस तरीक जिस जिस तरीके नाल सूबे दी आर्थिकता खजाना होर वद पैसा आऊँगा असी जडेवी पेंडिंग मुद्दे है चायो डिये दी गल भी तुसी कीती है ओ भी ओन व इनवाले आप किसानी पाइचाराओं लेके तो हर एक वर्ग नू बहतर बनाओं ली लग्या है उनवाले टाइम चासी एदेते भी जुरूर सरकार फैसला लोगी उचित टाइम ते